Welcome to Total Taste Niski's Kitchen. Please subscribe the channel. आज हम अपने kitchen में बनाते हैं शकरकंद चाट। शकरकंद की चाट बनाने के लिए आपने अपनी ज़रूरत के हिसाब से शकरकंद ले लेना है और उसको धो लेना है ताकि उसके ऊपर जो मिट्टी लगी हुई है वह अच्छी तरह निकल जाए। हम शकरकंद की चाट बॉइल्ड करके बनाएंगे। इसको स्टीम करके भी बनाया जाता है या फिर इसको रोस्टेड करके भी बनाया जाता है, लेकिन हम बॉईल करके बना रहे हैं। अब हमने इसको कुकर में डाल दिया है और कुकर में डालने के बाद हमने डाल दिया है इसमें आधा गिलास पानी और अब कुकर का ढक्कन लगाकर आप इसमें एक सीटी लगा दें। हमारी शकरकंद बॉईल होकर तैयार हो गई है। हमने इसको बॉईल इसलिए किया है ताकि यह अच्छी तरह डाइजेस्ट हो जाए और हार्ड ना रहे। जब हम इसको रोस्टेड करके बनाते हैं तो वह डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारी थोड़ी प्रॉब्लम करती है और उसको डाइजेस्ट करना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए हमने इसको बॉईल किया है। अब आप इसके गोल गोल पीसेस एक प्लेट में काट लें। इस तरीके से हमने इसको काट लिया है और काटने के बाद अब हम इसमें ऊपर से चटनी डालेंगे। हमने इसमें खजूर की खट्टी मीठी चटनी डाल दी है ताकि जो हमारी शकरकंद की चाट है वह और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार हो। अब हमने ऊपर से इसमें थोड़ी सी हरे धनिया की चटनी डाल दी है। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप हरी चटनी इसमें पसंद नहीं करते हैं तो आप इसको स्किप कर दें। अब हमने डाल दिया इसमें थोड़ा सा काला नमक ताकि यह हमें अच्छी तरह डाइजेस्ट हो जाए। काला नमक डालने के बाद थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दें और लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला डाल दें और हमारी स्वादिष्ट शकरकंद की चाट बनकर बिल्कुल तैयार है। यह खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और सीजनल भी है। आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा दें और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन को टच करें। Thank you.